आज के इस वीडियो में यहाँ पर बात करेंगे bell's palsy के बारे में, जिसको हम लोग facial paralysis भी बोलते हैं। समझेंगे कि bell's palsy kya hota hai, क्या क्या इसके Causes होते हैं जो bell's palsy को कॉज करते हैं, bell's palsy की कंडीशन में पेशेंट में क्या क्या Symptoms देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोज किया जाता है, क्या इसमें ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है, ये सारा कुछ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करने वाले हैं। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। सबसे पहले यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि एक्चुअल में bell's palsy kya hota hai. गाइस यहाँ पर जो bell's palsy है ये एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। bell's palsy की कंडीशन में होता क्या है कि जो सेवन्थ नंबर की जो क्रेनियल नर्व होती है, जिसका नाम होता है फेशियल नर्व, ये जो फेशियल नर्व होती है ये फेस के मसल्स को कंट्रोल करने का काम करती है। लेकिन यहाँ पर bell's palsy की कंडीशन में होता क्या है कि जो सेवन्थ नंबर की जो क्रेनियल नर्व होती है, यानी जो फेशियल नर्व होती है, ये डैमेज होने के कारण या फिर फेशियल नर्व डिसफंक्शन होने के कारण जो फेस की मसल्स होती हैं उन पर कंट्रोल ख़त्म हो जाता है, जिसके कारण यहाँ पर पेशेंट में जो फेशियल मसल्स होती है उनमें वीकनेस देखने को मिलती है या फिर फेशियल मसल पैरालिसिस देखने को मिलता है, जैसा कि यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं। गाइस यहाँ पर bell's palsy के कंडीशन में जिस साइड की फेशियल नर्व अफेक्ट होती है, जिस साइड की फेशियल नर्व डैमेज होती है, उसी साइड की मसल्स जो हैं अफेक्ट होती हैं। ओके, तो गाइस इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं bell's palsy, जिसको हम लोग facial paralysis भी बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं Causes की, रिस्क फैक्टर्स की। कौन कौन से ऐसे Causes हैं, कौन कौन रिस्क फैक्टर हैं जिनके कारण bell's palsy हो सकता है। गाइस यहाँ पर अगर bell's palsy के एग्जैक्ट कॉज की बात की जाए तो इसका जो एग्जैक्ट कॉज है वो अननोन है, एग्जैक्ट कॉज का कोई भी पता नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो bell's palsy है ये मोस्ट कॉमनली इन्फ्लामेटरी डिजीज़ के द्वारा देखने को मिलता है। जब भी ब्रेन में कोई इन्फ्लामेटरी प्रोसेस होती है, इन्फ्लामेटरी डिजीज़ होती है, जिसके कारण bell's palsy देखने को मिलता है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर कुछ Causes हैं, कुछ रिस्क फैक्टर हैं जिनके कारण bell's palsy देखने को मिलता है, जैसे कि ब्रेन ट्यूमर। जो फर्स्ट है कॉज है, रिस्क फैक्टर है, वो है ब्रेन ट्यूमर। ब्रेन ट्यूमर में क्या होता है कि जब भी ब्रेन के अंदर ट्यूमर डेवलप होता है तो ये जो ट्यूमर होता है ये नर्व को कंप्रेस करने लगता है। कई बार नर्व इतनी ज़्यादा कंप्रेस हो जाती है कि जो नर्व होती है वो डैमेज हो जाती है, जिसके कारण यहाँ पर facial paralysis देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है, जो रिस्क फैक्टर है, वो है ब्रेन स्ट्रोक। अगर स्ट्रोक हो जाता है ब्रेन के अंदर, मतलब ब्रेन के अंदर कोई इंटरनल ब्लीडिंग हो जाती है, जिसके कारण यहाँ पर जो नर्व है वो अफेक्ट हो जाती है, नर्व को ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाती है, जिसके कारण भी यहाँ पर जो नर्व है वो डैमेज हो जाती है और Bell's palsy और फेशियल पैरालिसिस जैसी कंडीशन डेवलप हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर जो रिस्क फैक्टर है वो है लाइम डिजीज़। लाइम डिजीज़ ये एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जिसमें जो ब्रेन होता है वो अफेक्ट होता है। तो यहाँ पर अगर लाइम डिजीज़ होता है, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, जिसके कारण यहाँ पर Bell's palsy देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो रिस्क फैक्टर है वो है एचआईवी इन्फेक्शन। अगर किसी पर्सन को एचआईवी का इन्फेक्शन है, एचआईवी वायरस का इन्फेक्शन है, तो उस कंडीशन में यहाँ पर जो बॉडी के पार्ट्स होते हैं जैसे ब्रेन है, हार्ट है, ये सारे ऑर्गन जो हैं अफेक्ट हो जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर Bell's palsy, facial paralysis देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है, जो रिस्क फैक्टर है वो है मिडिल ईयर इन्फेक्शन। अगर किसी पर्सन को ईयर में इन्फेक्शन है, मिडिल ईयर में इन्फेक्शन है, तो ये जो इन्फेक्शन है ये ब्रेन में स्प्रेड हो जा हो सकता है, जिसके कारण वहाँ पर इन्फ्लामेशन डेवलप हो सकता है। तो अगर यहाँ ब्रेन के अंदर इन्फ्लामेशन डेवलप होगा तो जो फेशियल मसल है वो अफेक्ट हो सकती है, जिसके कारण Bell's palsy हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो रिस्क फैक्टर है वो है सार्कोइडोसिस। सार्कोइडोसिस में क्या होता है कि जो इन्फ्लामेटरी सेल्स हैं उनकी ग्रोथ हो जाती है, जिसके कारण भी यहाँ पर facial paralysis देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं साइन और सिम्टम्स की कि Bell's palsy की कंडीशन में पेशेंट में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। गाइस यहाँ पर अगर सिम्टम्स की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर पेशेंट में difficulty in eating and drinking देखने को मिलेगा। जो Bell's palsy का जो पेशेंट होगा उसको खाने में डिफ़िकल्टी होगी, कोई चीज़ अगर वो ड्रिंक कर रहा है तो उसमें भी डिफ़िकल्टी होगी। एक चीज़ यहाँ पर और देखने को मिलेगी Bell's palsy कंडीशन में, जब पेशेंट ड्रिंकिंग और ईटिंग करता है तो जिस साइड की फेशियल मसल अफेक्ट होती है उस साइड से जो फूड है वो बाहर आता है, ठीक है, बाहर आने लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर सिम्टम्स की बात करें तो पेशेंट में ड्रूलिंग देखने को मिलेगा। ड्रूलिंग का मतलब आउटसाइड ऑफ the saliva, जो माउथ होगा उससे सलाइवा बाहर आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो फेशियल मसल का कंट्रोल है वो ख़त्म हो जाता है, जिसके कारण जो सलाइवा है वो माउथ से बाहर आने लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में hard to close one eyes देखने को मिलेगा, मतलब जो आइज़ हैं वो क्लोज करने में डिफ़िकल्टी होगी। नेक्स्ट यहाँ पर जो सिम्टम्स है वो है problem in smiling and making facial expression.
क्योंकि यहाँ पर पेशेंट का जो फेशियल मसल का जो कंट्रोल है वो लॉस हो जाता है, जिसके कारण पेशेंट स्माइल करने में प्रॉब्लम होगी उसको। और यहाँ पर कोई भी अगर फेशियल एक्सप्रेशन बनाना चाहता है तो उसमें भी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यहाँ पर फेशियल मसल का कंट्रोल ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में हेडेक देखने को मिलेगा और यहाँ पर ड्राई आईज एंड माउथ देखने को मिलेगा। जो माउथ होगा, जो आईज होंगी, उसमें ड्राइनेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर पेशेंट में जो फेशियल मसल्स हैं उनमें वीकनेस देखने को मिलेगी, पैरालिसिस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर पेशेंट में loss of sense of taste देखने को मिलेगा, जो भी टेस्ट होगा उसका सेंसेशन लॉस हो सकता है। सो गाइज ये कुछ साइन और सिम्टम्स हैं जो Bell's palsy की कंडीशन में पेशेंट में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट की कि Bell's palsy को डायग्नोस करने के लिए कौन कौन से डायग्नोस्टिक टेस्ट करवाए जाते हैं। गाइस यहाँ पर Bell's palsy को डायग्नोस करने के लिए कोई भी स्पेसिफिक लेबोरेटरी टेस्ट नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर कुछ Diagnostic Test करवाए जाते हैं जैसे कि सीटी स्कैन और एमआरआई। सीटी स्कैन और एमआरआई इमेजिंग स्टडी करवाते हैं अगर ब्रेन के अंदर कोई हिमोरेज है, कोई इंटरनल ब्लीडिंग है, कोई स्ट्रोक हुआ है या फिर ब्रेन के अंदर कोई ट्यूमर है तो उसको पता लगाने के लिए यहाँ पर सीटी स्कैन एमआरआई करवाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में इलेक्ट्रोमायोग्राफी करवाया जाता है। इलेक्ट्रोमायोग्राफी एक टेस्ट होता है जिसमें फेशियल मसल्स के फंक्शन को असेस किया जाता है और जो फेशियल मसल की जो नर्व होती हैं उनके फंक्शन को असेस किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो टेस्ट है वो है नर्व कंडक्शन टेस्ट। एक नर्व कंडक्शन टेस्ट होता है जिसमें नर्व के इलेक्ट्रिकल कंडक्शन को चेक किया जाता है। सो गाइस ये कुछ डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं जिनसे Bell's palsy की कंडीशन को डायग्नोस किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं ट्रीटमेंट की, मैनेजमेंट की, कि Bell's palsy की कंडीशन में पेशेंट को क्या ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। गाइस अगर यहाँ पर ट्रीटमेंट की बात करें तो Bell's palsy के कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं, कुछ ऐसे पीपल होते हैं जो विदाउट ट्रीटमेंट फुल्ली रिकवर हो जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी पीपल होते हैं जो ट्रीटमेंट के साथ फुल्ली रिकवर हो जाते हैं। गाइस यहाँ पर अगर ट्रीटमेंट की बात करें, ड्रग्स की बात करें तो यहाँ पर दो टाइप के ड्रग्स होते हैं जो Bell's palsy में बहुत ही इफ़ेक्टिव होते हैं। फर्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड। जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग होते हैं वो एंटी इन्फ्लामेटरी के काम करते हैं। ब्रेन में या फिर जो नर्व होती हैं उनमें इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने में कॉर्टिकोस्टेरॉइड बहुत ही मेजर हेल्प करते हैं। कॉर्टिकोस्टेरॉइड अगर ड्रग की बात करें, एग्जांपल की बात करें तो जैसे कि प्रेडनिसोलन प्रेडनिसोलोन है, डेक्सामेथासोन है। नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग हैं वो एंटीवायरल ड्रग्स। जो एंटीवायरल ड्रग्स होते हैं ये एंटीवायरल जो ड्रग्स होते हैं ये वायरस के इन्फेक्शन को रिड्यूस करते हैं। गाइस यहाँ पर अगर एंटीवायरल ड्रग्स की बात करें तो जैसे कि साइक्लोवियर है, वेलासाइक्लोवियर है। ये जो साइक्लोवियर वेलासाइक्लोवियर है ये एंटीवायरल ड्रग्स होते हैं जो वायरल इन्फेक्शन को रिड्यूस करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर पेशेंट को पेन हो रहा है तो उस कंडीशन में हम एनाल्जेसिक्स ड्रग दे देते हैं जो पेन को रिड्यूस करते हैं। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर आइज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ डॉक्टर्स ड्रॉप भी प्रिफर करते हैं, कुछ आई ड्रॉप भी प्रिफर किए जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ फेशियल एड्स होते हैं जो फूड को ईट करने में हेल्प करते हैं, तो यहाँ पर कुछ फेशियल एड्स का भी यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट को बैलेंस डाइट दी जाती है। बैलेंस डाइट देनी है जिससे पेशेंट का जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है वो मेंटेन रहे। ओके सो गाइस ये था कुछ ट्रीटमेंट, कुछ मैनेजमेंट जो Bell's palsy कंडीशन में पेशेंट को दिया जाता है। सो I hope आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.